सब्सक्राइब कीजिए Net Sikho Sikhao यूट्यूब चैनल को और दबाएं नोटिफिकेशन बेल, साथ में सेलेक्ट कीजिए ऑल को ताकि आप देख पाएँ वीडियो सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विनोद, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Net Sikho Sikhao में। दोस्तों, अगर आप एक एप्लीकेशन को दो एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं बिना किसी एप्लीकेशन को यूज करे बगैर, तो फिर इस वीडियो को देखते रहें। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप एक एप्लीकेशन को दो एप्लीकेशन बना सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन को यूज करे बगैर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Net Sikho Sikhao को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर वीडियो के नीचे लाल कलर के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। सबसे पहले दोस्तों हमें अपने सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद में स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर करना होगा। यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन आ जाएंगे, system app setting, manage apps, double app. यहाँ पर आपको डबल ऐप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप डबल ऐप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जितने भी एप्लीकेशन होंगे सब आपके यहाँ पर दिखाई देने लगेंगे। यहाँ पर बस आपको साइड में जो बटन है इसको ऑन करना है, वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में डबल हो जाएगा। जैसे कि मैं फेसबुक को ऑन कर लेता हूँ, यहाँ पे मेरा फेसबुक डबल हो जाएगा। मैंने वाई टी स्टूडियो को ऑन कर रखा है, ये मेरा। तो इस तरीके से यहाँ से आपको ऑन कर लेना है उस एप्लीकेशन को जिसको आप डबल एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे फेसबुक को ऑन कर लिया है, व्हाट्सअप को ओपन कर लिया है। यहाँ पर मैं और किसी एप्लीकेशन को ले लेता हूँ आपको दिखाने के लिए। जैसे कि मैं किसी और एप्लीकेशन को ले लेता हूँ, यहाँ पे ये ले लिया है मैंने ट्रांसलेट। मैंने ट्रांसलेट को डबल एप्लीकेशन बना लिया है, यानी कि मेरे फ़ोन में दो दो ट्रांसलेट एप्लीकेशन दिखाई देगा और दो दो व्हाट्सअप दिखाई देगा और दो दो फेसबुक दिखाई देगा और दो दो यूट्यूब स्टूडियो दिखाई देगा। अब यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको अपने होम स्क्रीन पर जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वाई टी स्टूडियो मेरा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, फेसबुक यहाँ पर दिखाई दे रहा है, व्हाट्सअप यहाँ पे दिखाई दे रहा है और ट्रांसलेट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये एप्लीकेशन बिल्कुल नए सीरीज से स्टार्ट होगा। जैसे कि मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मेरा पहले वाला ट्रांसलेट एप्लीकेशन है। मैंने इसको ओपन किया तो यहाँ पर मेरा जो पहले का डाटा है सब कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मैं अगर नए वाले एप्लीकेशन को ओपन करूँगा तो ये नए सिरे से स्टार्ट होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर व्हाट्सअप की बात कर लेते हैं हम। व्हाट्सअप को जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर नए सिरे से स्टार्ट होगा, नए तरीके से स्टार्ट होगा। यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू करने के लिए बोला जा रहा है, आपको बस इस पर क्लिक करना है, आपको अपना mobile नंबर डालना है, आपका व्हाट्सअप चालू हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा पहले वाला व्हाट्सअप यहाँ पर रजिस्टर है, ये देख सकते हैं आप। तो आप इस तरीके से एक व्हाट्सअप को दो व्हाट्सअप बना सकते हैं। इसी तरीके से आपको फेसबुक पर भी दिखाई देगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये नए सिरे से स्टार्ट हो रहा है। फिर से जो है आपको ईमेल पासवर्ड डालने के लिए बोल रहा है, जबकि मेरा फेसबुक यहाँ पर लॉगिन है, ये देख सकते हैं आप। इस तरीके से दोस्तों आप एक एप्लीकेशन को दो एप्लीकेशन बना सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन को यूज करे बगैर। ये सेटिंग मैं mi phone में कर रहा हूँ, तो अगर आपका एम आई का फ़ोन है तो आपके फ़ोन में ज़रूर ये सेटिंग होगा। बाकी फ़ोन को मैं कह नहीं सकता हूँ, लेकिन अगर आपका एम आई का फ़ोन है तो आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन को दो एप्लीकेशन बना सकते हैं। तो अगर आपका एम आई का फ़ोन है तो आप अपने mi phone में एक एप्लीकेशन को दो एप्लीकेशन बना सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। वीडियो समझ में आए तो वीडियो को शेयर, लाइक एंड कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।